नमस्कार, मैं Samar K Mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming। बात करेंगे न्यू कमर filmmakers की, जो एक अच्छी फिल्म बनाना चाहते हैं या कोई शो प्रोड्यूस करना चाहते हैं या किसी भी तरह का वेब सीरीज़ किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म के लिए बनाना चाहते हैं। उनके लिए सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि उन्हें प्रोड्यूसर नहीं मिल पाते हैं या वो नहीं जानते हैं कि किस तरह से वो प्रोड्यूसर को अपनी फिल्म दिखा सके, पिच कर सके या किसी स्टूडियोज़ में या किसी प्रोडक्शन हाउस में जा करके अपनी फिल्म के बारे में बता सके, जो उस फिल्म को रिलीज़ करा सके या प्रोडक्शन में उनको हेल्प कर सके। किस तरह से वो किसी फाइनेंसर के पास जाकर के अपनी फिल्म के लिए फाइनेंस ले सके, ये भी नहीं जानते। उनके लिए ज़रूरत क्या-क्या है, किस तरह से ये काम कर सकते हैं। आज का ये वीडियो इसी विषय पर है, अंत तक देखिएगा क्योंकि बहुत कुछ आपको इसमें सीखने को मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं कॉम्प्लिकेशंस की, यानी जो न्यू कमर filmmakers हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा कठिनाई क्या होती है। सबसे पहला जो कॉम्प्लिकेशन है वो है nobody has time for you. उन लोगों के पास जो आपके फिल्म को प्रोड्यूस कर सकते हैं या रिलीज कर सकते हैं या फाइनेंस कर सकते हैं, ऐसे प्रोडक्शन हाउस, ऐसे प्रोड्यूसर, ऐसे फाइनेंसर के पास आपके लिए टाइम नहीं होता है। वास्तव में होता क्या है कि उनके पास ढेर सारे ऐसे ऑप्शंस आते हैं जिसमें अलग-अलग filmmakers, कुछ नामी filmmakers जो पुराने हैं, जो ऑलरेडी फिल्म बना रहे हैं, वो कुछ नए लोग हमेशा उनको कोई ना कोई फिल्म के लिए पीच करते रहते हैं और उनके पास इस तरह के ढेर सारे प्रोजेक्ट ऑलरेडी पड़े रहते हैं। तो आपको अलग से आधा घंटा एक घंटा टाइम देना इनके लिए हो नहीं पाता। वो चाह करके भी कई बार क्या होता है कि आ, बोलते हैं कि अच्छा कल मिल लेना, परसों मिल लेना, दो महीना तीन महीना। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो आ, महीनों नहीं सालों से इंतज़ार कर रहे हैं किसी को फिल्म सुनाने के लिए या अपना प्रोजेक्ट दिखाने के लिए। ऐसा होता ही है। तो इसके लिए क्या किया जाए बाद में बताएंगे। कॉम्प्लिकेशन नंबर दो पर आते हैं और वो है why they trust your project. देखिए, वो आपके प्रोजेक्ट पर विश्वास क्यों करें? आपने कोई ऐसा काम तो किया नहीं है कि जो आपके प्रोजेक्ट पर वो विश्वास कर लेंगे, या किसी के थ्रू अगर आए हों जो आपकी जिम्मेदारी लेते हों कि भाई इनका प्रोजेक्ट आप करिए, अगर घाटा होगा तो मैं दूंगा। तो ऐसा कोई भी आपके प्रोजेक्ट के साथ ऐसा प्लस पॉइंट नहीं है, पॉजिटिव कोई चीज़ नहीं है। हम नेगेटिव की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपकी फिल्म आपके लिए अच्छा है, लेकिन उनके पास फिल्म सुनने से पहले जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है वो चीज़ नहीं है। तो इसलिए आपके प्रोजेक्ट पर वो विश्वास क्यों करें। तीसरा है you don't have any previous work to show. आपके पास कोई भी ऐसा प्रीवियस वर्क बढ़िया लेवल का नहीं है जिसे आप उन्हें शो कर सकें। आपने हो सकता है कोई एल्बम वगैरह बनाया हो, रीजनल बनाया हो या कोई छोटा मोटा शॉर्ट फिल्म बना लिया हो, लेकिन उसमें वो दम नहीं है, उस लेवल का आपने नहीं बनाया है जिस लेवल का होना चाहिए। तो उसे आप अगर दिखाएंगे भी तो लोग सोचेंगे कि अच्छा कुछ ऐसा ही बनाएंगे। ये अक्सर लोगों के साथ होता है। तो प्रीवियस वर्क बड़े लेवल पर अगर आपका नहीं है, बड़े लेवल का मतलब यहाँ ये नहीं है कि आपने बहुत पैसा खर्च करके कोई आपने प्रीवियस वर्क बनाया हो या शोरील बनाया हो, ऐसा नहीं है। लेकिन कोई ऐसा काम नहीं है जिसे देख करके लोग समझ सकें कि आप इस प्रोजेक्ट को बेहतर ढंग से कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है नो सेलिब्रिटी और experienced crew in your project. आपके प्रोजेक्ट में कोई ऐसी सेलिब्रिटी नहीं है जिसको दिखाकर या जिसके नाम को बता करके आप अपने फिल्म को अलग से पीच कर सकें, क्योंकि प्रोड्यूसर या जो भी फाइनेंसर होता है, जो भी पैसा लगाने वाला पार्टी होता है, वो हमेशा पूछता है कि भाई इसमें हीरो कौन है, हीरोइन कौन है, कौन एक्टर है। और अगर आप बोलते हैं कि भाई सब नए हैं तो उनका मन ऐसे ही आधा हो जाता है। वजह है क्योंकि उनको भी उनके डिस्ट्रीब्यूटर जब फिल्म बन के रेडी हो जाएगी तब जब वो रिलीज करने जाएंगे तो डिस्ट्रीब्यूटर भी यही पूछेंगे भाई इसमें हीरो कौन है, हीरोइन कौन है, एक्टर कौन है। और इसे चाहे आप ओटीटी पर रिलीज़ करें चाहे सिनेमा हॉल में रिलीज़ करें, ये समस्या आती ही है क्योंकि हम और आप इसके जिम्मेदार हैं। हम भी थिएटर तक फिल्म देखने कब जाते हैं या ओटीटी पर फिल्म कब देखते हैं? जब हम ये जान लेते हैं कि अच्छा इसके अंदर ये एक्टर है, अरे इसका काम बहुत अच्छा है, इसको देखने के लिए इस आ, हम वेब सीरीज़ को देखेंगे या इस फिल्म को देखेंगे। जब हम नहीं जाते हैं तो डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं जाएगा, और डिस्ट्रीब्यूटर नहीं जाएगा तो प्रोड्यूसर भी चाहेगा कि उनके पास ऐसी फिल्म बनने के लिए आए जिस फिल्म में कोई ना कोई ऐसा एक्टर हीरो हो जो फिल्म को आगे बढ़ाने में सक्षम हो, या फिर आपके फिल्म का जो डायरेक्टर हो या आपके फिल्म का जो सिनेमेटोग्राफर हो वो ऐसा हो जो एक्सपीरियंस्ड हो, जिन्होंने बहुत सारी फिल्में बनाई हो और सफल फिल्में दी है। अगर डेफिनेटली अगर संजय लीला भंसाली अगर किसी फिल्म को बनाएंगे और उसमें अगर सारे लोग नए भी हों तो भी ये फिल्म चल जाएगी, क्योंकि वो एक बड़े जाने माने हस्ती है, एक बड़े डायरेक्टर हैं। उसी तरह से कोई सिनेमेटोग्राफर भी इस लेवल के होते हैं कि जिनकी सिनेमेटोग्राफी बहुत अच्छी होती है तो उनके नाम से भी कभी फिल्म चल जाती है या लोग उसे प्रोड्यूस कर देते हैं। तो आपके पास ये भी नहीं है, तब आप क्या करेंगे? तो ये कॉम्प्लिकेशन है, आंसर बाद में दे रहा हूं मैं। नेक्स्ट जो है फिफ्थ जो पॉइंट है वो है you have no much funds to produce the project. आपके पास इतना फंड नहीं है कि आप ये कह सकें कि चलिए सर बनाते हैं, आधा हम लगाते हैं आधा आप लगाइए, अगर घाटा होगा तो हमारा भी होगा। ये सुन के भी प्रोड्यूसर सोचते हैं चलो भाई ये अगर इतना भरोसा रखता है अपने प्रोजेक्ट के ऊपर, आधा पैसा लगा रहा है तो चलो हम भी आधा लगा देते हैं। आपके पास फिल्म के लिए आधे पैसे भी नहीं है, क्योंकि बहुत बड़ा रकम होता है अगर आप कोई वेब सीरीज या फिल्म प्रोड्यूस करना चाहते हैं और खुद उसमें फाइनेंस करना चाहते हैं, आधा ही सही तो वो करोड़ों में होता है, तो ये पैसे आपके पास नहीं है। ऐसे में आप क्या करें? तो ये पांच कॉम्प्लिकेशन है जो हर एक न्यू कमर फिल्म मेकर्स के सामने आता ही आता है। अब आते हैं सॉल्यूशन पर। इसके सॉल्यूशन भी मैं पांच पॉइंट्स में बताऊंगा, इसे ध्यान से सुनिएगा, आपको डेफिनेटली फायदा होगा। सबसे पहला है think of yourself as a genuine producer. आप खुद को एक जेन्युइन प्रोड्यूसर की तरह सोचें। डेफिनेटली आप जब तक से कि जेन्युइन प्रोड्यूसर की तरह सोच नहीं पाएंगे तब तक आप प्रोड्यूसर के जो दिक्कतें होती है, उनके जो प्रॉब्लम्स होते हैं, वो आप समझ नहीं पाएंगे। आप सोच लीजिए कि आप एक प्रोड्यूसर हैं, आपके पास ढेर सारा पैसा है और आप एक नई फिल्म, नया वेब सीरीज या नया टीवी शो बनाना चाहते हैं। सेकंड पॉइंट है note your preferences for newcomer film makers. आप जो भी न्यू कमर फिल्म मेकर्स आपके पास आ रहे हैं, यानी वो बोल रहे हैं कि आप उनके फिल्म को प्रोड्यूस करिए, पैसा लगाइए, फाइनेंस करिए और उसे रिलीज करिए, तो आप प्रेफरेंसेस क्या-क्या रखेंगे, यानी उनमें कौन-कौन सी खूबियों को आप चाहेंगे कि उस फिल्म मेकर के अंदर हो, उसे आप नोट डाउन करिए।
कि भाई पहला खूबी ये होना चाहिए कि उसे के पास कंप्लीट बाइंड स्क्रिप्ट होना चाहिए। दूसरा, उसका विजन क्लियर होना चाहिए कि उसकी फिल्म कैसा बने, जो भी चीज़, जो भी, या उसके अंदर कोई एक्टर आप चाहते हैं, या उसका जो क्रू मेंबर है, या जो टेक्निकल टीम है वो बहुत साउंड चाहते हैं, कुछ भी चाहते हैं, नहीं चाहते हैं, वो आप लिखिए ईमानदारी से। क्योंकि मैंने यहाँ कहा कि जेन्युइन प्रोड्यूसर अपने आप को सोचिए कि आप एक जेन्युइन प्रोड्यूसर हैं, आप फिल्म को फंडिंग करना चाहते हैं और प्रोड्यूस करना चाहते हैं, तो आप किन किन चीज़ों पर ध्यान देंगे। अगर आपका अपना चैनल है, अगर आप कोई ओटीटी प्लेटफॉर्म के मालिक हैं, तो आप क्या-क्या उम्मीद लगाएंगे एक न्यू filmmaker से, वो आप नोट करिए, क्योंकि ये आगे काम देने वाला है आपको। क्योंकि थर्ड पॉइंट पर हम आते हैं और वो है अगेन बिकम योरसेल्फ, यानी आप पुनः वापस आ जाएं जो आप थे, यानी एक न्यू कमर filmmaker थे तो वही बन जाएं, प्रोड्यूसर के पद से हट जाएं। आपने नोट डाउन कर दिया है कि क्या-क्या आपको एक न्यू कमर filmmaker से चाहिए। अब उस नोट डाउन किए हुए सारी चीज़ों को देखिए कि क्या वो क्वालिटीज़ आपके अंदर हैं। आप ही ने तय किया कि भाई ये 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 होगा तो मैं प्रोड्यूस करूंगा, और आप खुद ही उसे चेक करिए क्या उसमें से कोई ऐसी क्वालिटी है जो उसके अंदर है, कौन सी ऐसी क्वालिटीज़ है जो उसके अंदर नहीं है। जो उसके अंदर नहीं है उस क्वालिटी को अपने अंदर लाने की कोशिश करिए, यानी टेक्निकली मजबूत होइए। आपका जो स्क्रिप्ट है वो बाइंड स्क्रिप्ट होना चाहिए, केवल दिमाग में कहानी नहीं होना चाहिए। एक एक दिन में कौन-कौन सा शूटिंग होगा, क्या होगा, शॉर्ट डिवीजन से लेके स्क्रिप्ट ब्रेकडाउन से लेके हर टेक्निकल चीज़ उसके अंदर अगर है तो फिर आप अपने आप को खड़ा कर सकते हैं कि यस, मैं उस जो चेकलिस्ट है उस चेकलिस्ट के अनुसार हमारे अंदर वो सारी चीज़ें हैं जो एक प्रोड्यूसर को चाहिए। अब आता है पांचवा पॉइंट। देखिए यहां पर आप सोचेंगे कि इसमें से तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम नहीं कर पा रहे हैं, नहीं कर पाएंगे, तो क्या करें हम? अगर एक फिल्म को लिखना स्टार्ट करें, फिर उसके बाद स्क्रिप्ट ब्रेकडाउन करें, शॉर्ट डिवीजन करें, इसमें बहुत टाइम लगेगा। उसके बाद एक प्रोजेक्ट बनाए, सारी चीज़ें करते करते बहुत टाइम लगेगा, तब तक तो हम किसी से बात ही नहीं कर पाएंगे। तो यहां पर पांचवा पॉइंट में हम आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है। तो फिफ्थ पॉइंट है स्टार्ट डूइंग रिवर्स। आप रिवर्स स्टार्ट कर दीजिए। यानी नॉर्मली फिल्म बनाते समय क्या होता है, पहले आइडिया, फिर स्टोरी राइटिंग, फिर स्टोरी बना, सारी चीज़ बनाते बनाते आप आगे बढ़ रहे हैं, फिर फिल्म का शूटिंग होता है, फिल्म शूटिंग होने के बाद एडिटिंग होता है, एडिटिंग होने के बाद उसका जब रिलीज़ के टाइम आता है तो उस समय उसका पब्लिसिटी होता है, पब्लिसिटी के लिए पोस्टर बनाना पड़ता है। ये सीक्वेंस है, आप उसको उल्टा करिए। यानी सबसे पहले आप पोस्टर बनाइए, फिल्म का जो भी नाम आपने सोचा है, जो आइडिया सोचा है, जो सोचे हैं कि हाँ इस ढंग की फिल्म होनी चाहिए, तो उसका एक बेहतरीन पोस्टर बनाइए। ज़रूरी नहीं कि पोस्टर बनाने के लिए आप बहुत खर्च करें, अगर आपके पास कुछ पैसे हैं तो खर्च कर सकते हैं, एक बढ़िया आर्टिस्ट को लेकर के जो पोस्टर डिजाइनिंग करता हो ऐसा डिजाइनर लीजिए जिसका इलस्ट्रेटर अच्छा हो। इलस्ट्रेशन अगर उसका अच्छा है तो अच्छा वो इलस्ट्रेटर होगा और बढ़िया पोस्टर डिजाइन भी कर पाएगा। उसको अपनी थीम बताइए, किसी एक्टर का चेहरा बिना रखे या कोई भी अननोन एक्टर का चेहरा रखिए या कोई भी ऐसा काम करिए जिससे कि आपको ये बाइंडिंग में ना होना पड़े, बंधन में ना होना पड़े, अरे आपने तो इसमें रणवीर सिंह का चेहरा लगाया वो तो है नहीं, तो ऐसा नहीं। आप अननोन किसी का लगाइए, लेकिन पोस्टर की डिजाइनिंग इस ढंग का करिए कि पोस्टर देख करके लोगों के दिमाग में आ जाए कि यार ये फिल्म बना रहा है तब तो, क्योंकि लोग ये नहीं समझेंगे कि पीछे की कितनी चीज़ें आपने स्किप कर दिया है। तो आपको एक अच्छा पोस्टर डिजाइनिंग करना है और डेफिनेटली पोस्टर डिजाइनिंग करने के लिए जो उसका टाइटल होना चाहिए वो ज़बरदस्त होना चाहिए। टाइटल सोचने में आप 10 दिन लीजिए, 20 दिन लीजिए, लेकिन टाइटल ऐसा हो कि टाइटल सुनते ही लोगों को लगे कि ये इस फिल्म को देखना चाहिए। टाइटल को सबसे पहले आप चेक भी करा लीजिए, उसके लिए बहुत सारे वेबसाइट है जहां पर जाकर के आप इम्पा में भी जा सकते हैं। इम्पा में जाकर के टाइटल चेक करा करके आप इम्पा में अपने अगर टाइटल अवेलेबल है तो उस टाइटल को रजिस्टर्ड भी करा सकते हैं। बहुत कम पैसे में रजिस्टर्ड हो जाता है एक साल के लिए, तो एक साल के लिए रजिस्टर्ड कर लीजिए ताकि उस दौरान अगर किसी को पिच करें और उसको टाइटल पसंद आ जाए तो उस पर आप फिल्म बना सकें। तो सबसे पहला काम पोस्टर बनाइए। बेहतरीन अगर पोस्टर बन जाता है तो किसी भी प्रोड्यूसर के पास अगर टाइम नहीं भी है तो आपने व्हाट्सअप कर दिया तो पोस्टर तो देख सकता है और आपने लिख दिया कि ये फिल्म बने, बनाने जा रहा हूं, तो उससे उनका आधा समस्या दूर हो जाएगी कि यार तो अच्छा ही बनाने जा रहा है। ये आपको वो चीज़ बता रहे हैं जो कहीं नहीं बताया जाता है कि पोस्टर से शुरुआत करिए। पोस्टर के बाद दूसरा आता है आपका लॉग लाइन। ज़बरदस्त लॉग लाइन बनाइए, दो तीन सेंटेंस में, एक सेंटेंस से लेके दो सेंटेंस के बीच में आपका लॉग लाइन ऐसा होना चाहिए कि अगर लिफ्ट में जा कर के किसी को सुना रहे हैं तो जब तक से लिफ्ट में जा कर के वो अपने फ्लोर तक पहुंचे तब तक आप अपना स्टोरी बता दें। तो ऐसा लॉग लाइन आपके जुबान पर होना चाहिए, रिटर्न तो होना ही चाहिए। और नेक्स्ट है कि आप उस पर एक स्क्रिप्ट इतना बढ़िया से लिखिए या लिखवाइए, दो महीना तीन महीना मैक्सिमम टाइम लगता है, कंप्लीट स्क्रीन प्ले डायलॉग के साथ, जो आपका पूरा बाइबल की तरह काम करे। यानी उसके अंदर शॉर्ट डिवीजन किया हुआ हो, उसके अंदर कंप्लीट स्क्रिप्ट ब्रेकडाउन किया हुआ हो, लगभग लगभग पूरा तो नहीं, देखिए फिल्म जब शूट करने जाते हैं तो उस समय भी पूरा चेंज होता है। और ये अगर आप करना जानते हैं, अगर आप टेक्निकली कहीं से ट्रेनिंग ली है तो ये सब चीज़ आसानी से आप कर लेंगे ईजिली। और ये अगर कर लेते हैं ना तो आपका समझ लीजिए कि आधा युद्ध आप जीत चुके हैं, क्योंकि किसी के पास आप अगर जाते हैं तो इन तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। और नेक्स्ट जो बहुत ज़रूरी है वो है आपकी कैपेबिलिटी। लोग देखते हैं कि ये कैपेबल है कि नहीं इस तरह की फिल्म बनाने के लिए। तो एक शोरील बनाइए, एक प्रोमो बनाइए, एक टीजर बनाइए, दो मिनट का, डेढ़ मिनट का, एक मिनट का टीजर क्यों ना हो अपनी फिल्म का, ऐसा बनाइए जिसमें ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा एक्टिंग शूट करके बनाइए, ज़रूरी नहीं है। हो सकता है पीछे के वॉइस ओवर दे करके, ड्राइंग से, पेंटिंग से, किसी भी तरह से बना सकते हैं। इसके बहुत सारे और नियम हैं जो उसको हम किसी अलग वीडियो में मैं इसका जिक्र करूंगा कि कैसे आप एक कम खर्च में एक हाई लेवल के प्रोफेशनल आप टीज़र बना सकते हैं। तो ऐसा एक टीज़र का निर्माण करिए।
ये चीज़ जब किसी के पास जाता है, किसी भी कंपनी के पास, किसी भी प्रोड्यूसर के पास, किसी भी फाइनेंसर के पास, तो वो सोचने पर मजबूर हो जाता है कि यार इस बंदे से मिलना पड़ेगा। और वहाँ पर जब मीटिंग होती है, जहाँ फाइनल घंटी बजनी होती है, जहाँ फाइनल हथौड़ा लगना होता है, वहाँ पर आपकी स्किल बिकती है। वहाँ पर ना तो स्क्रिप्ट बिकेगी, ना पोस्टर बिकेगा, ना आपका शोरील बिकेगा। वहाँ पर जिस ढंग से अपने आप को प्रस्तुत करेंगे, जिस ढंग से कन्विक्शन के साथ आप अपने प्रोजेक्ट के बारे में बताएंगे कि इसमें क्या फ़ायदा हो सकता है, प्रोड्यूसर अपने लाभ से मतलब रखता है। उसका अगर लाभ दिखाई दिया उस फिल्म में तो डेफिनेटली उसे प्रोड्यूस करेगा, उसे फाइनेंस करेगा, डेफिनेटली करेगा। तो वो चीज़ जब बताएंगे तो आपके जब मुंह से निकले कोई वर्ड्स तो वो पूरा टेक्निकली हो, उसको लगे कि यार ये टेक्निकली बंदा इतना साउंड है कि किसी भी क्रू मेंबर के साथ ये काम करेगा और ये फिल्म बना ले जाएगा। और इसके लिए ज़रूरत पड़ती है ट्रेनिंग की। अगर आपने ट्रेनिंग कहीं से लिया हुआ है तो ठीक है, नहीं लिया है तो कितना भी आप जानते हो ये जान लीजिए कि एक आप सर्टिफाइड ट्रेनिंग कहीं से ले लीजिए। हमारे यहाँ भी ऑनलाइन filmmaking की कोर्सेज होते हैं, वहाँ से आप ले सकते हैं, या आप जिस क्षेत्र में रहते हैं वहाँ पर अगर कोई इस तरह की इंस्टीट्यूशन हो, इधर भी तो भाई कोरोना की वजह से दिक्कत है, तो आप ऑनलाइन ट्रेनिंग कहीं ना कहीं से ले लीजिए, वो भी बहुत फ़ायदा करेगा। आप वर्कशॉप ज्वाइन करिए, बहुत सारे फ्री वर्कशॉप होते हैं, बहुत सारे फ्री सेमिनार्स होते हैं, उनको ज्वाइन करिए। जितना ज़्यादा हो सके अपने दिमाग पर खर्च करिए, ढेर सारे बुक्स मंगाइए। बुक्स हमारे भी एक बुक है, अगर आप लोगों ने पढ़ा है तो ठीक है, नहीं अगर पढ़ा है तो इस बुक को ज़रूर परचेज करिए। उसके अलावा फॉरेन राइटर्स के बहुत सारी किताबें मिलती हैं, उसे आप डाउनलोड करिए, उसके पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, उसे आप डाउन-, डाउनलोड करिए, किंडल वर्जन मिल जाएंगे, उसे आप परचेज करिए। इस तरह से अपने आप को बहुत सॉलिड बनाइए कि जब राउंड टेबल पर बातचीत हो आपके फिल्म को लेकर के, तो सबको आप चुप करा सके अपने फिल्म प्रोजेक्ट को दिखा करके, शो करके कि नहीं इस प्रोजेक्ट में इतना दम है कि ये डेफिनेटली सफल होगा। यहाँ हिट की बात तो मैं नहीं करूंगा, सफल का मतलब है इसका पैसा रिकवर होगा और अच्छा खासा फायदा होगा। अब बारी आती है तीसरे पॉइंट की, जिसके बारे में बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई where to contact, whom to contact and how to contact, यानी किससे हम मिले, कैसे मिले और किस तरह से मिले कि हमें ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कोई चांस मिल जाए मीटिंग के लिए। तो इसके लिए इतना आसान नहीं है, कोई ऐसा बुलेट पॉइंट नहीं है कि बस बता दिए और उस मेल पर आपने मेल कर दिया और आपको बुला लिया गया, ऐसा नहीं होता है, नहीं होता है, नहीं होता है। इसके लिए आपको एफर्ट करना पड़ता है और वो क्या एफर्ट है आपको अलग वीडियो बना करके मैं दूंगा। वैसे हमारे जो भी स्टूडेंट्स हैं वो सेवेंथ और एट्थ सेमेस्टर जो डीएफएम का है उसमें ये पूरी तरह से डिटेल में बताया गया है अलग-अलग वीडियोस के जरिए कि किस तरह से फिल्म का प्रमोशन करते हैं, किस तरह फिल्म को पिच करते हैं, किस तरह फिल्म को लेकर के आप किसी भी प्रोड्यूसर या डिस्ट्रीब्यूटर या किसी स्टूडियो के पास जाते हैं, इसके बारे में पूरी तरह से उसमें दिया गया है। लेकिन आपके लिए अलग से मैं एक वीडियो बनाऊंगा। अगर इस वीडियो में हमें एक हज़ार लोगों का कमेंट मिले कि यस मैं उस वीडियो को देखना चाहता हूं जिसमें मैं ये पूरी तरह से डिटेल में बताऊं कि किस तरह से आपको किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म, किसी भी प्रोड्यूसर या किसी भी ऐसे जगह पर जाने का आसानी से मौका मिल जाए जहां पर आप अपनी चीज़ों को वहां दिखा सके और वहां सफलता प्राप्त कर सके।
इस तरह के वीडियोस को देखने के लिए, हमें प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
फिल्म मेकिंग के क्षेत्र में अपना करियर बनाइए IFTA के प्रीमियर ऑनलाइन सर्टिफिकेट कोर्स के साथ। Samar K Mukherjee द्वारा साइंटिफिकली डिजाइन किए हुए इस ऑडियो विजुअल प्रैक्टिकल कोर्स में आप पाएंगे फिल्म मेकिंग की सभी इंपॉर्टेंट नॉलेज घर बैठे अपने स्मार्टफोन, स्मार्ट टीवी, टैब या फिर अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप पर। एट सेमेस्टर के इस अनूठे कोर्स में pre production, production, post production and cinema distribution and exhibition से जुड़े सभी महत्वपूर्ण पहलुओं को विस्तार से समझाया गया है। इस हिंदी भाषा में बने ऑनलाइन filmmaking कोर्स के जरिए आज देश के ही नहीं बल्कि विदेशों के भी लोग लाभान्वित हो रहे हैं। अपने तरह का सबसे अनोखा और अत्यंत कम फीस का ये filmmaking कोर्स हर उम्र के हिंदी समझने वाले लोगों के लिए एक वरदान है।
अभी दिए हुए नंबर पर संपर्क करें या लॉग इन करें www.digifilming.in।